हेलो फ्रेंड्स, हम लोग हाईवे इंजीनियरिंग के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक camber के बारे में आज के लेक्चर में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं camber क्या होता है, उसका definition. The cross slope provided to raise middle of the road surface in the transverse direction to drain off rain water from road surface is called camber. Camber क्या होता है फ्रेंड्स? जैसे देखिए यहाँ पे रोड है, ठीक है, सॉरी ये रोड नहीं है, ये ग्राउंड लेवल है, और यहाँ से हम लोग देखते हैं इस तरह से अपना रोड रहता है, जिसमें क्या होता है मिडिल पोर्शन अपना उठा हुआ होता है, कुछ हाइट पे उठा होता है। तो वही जो क्रॉस स्लोप हम लोग प्रोवाइड करते हैं रोड को, रोड के मिडिल पोर्शन को उठाने के लिए, ताकि हम लोग का जो रेन वाटर है, जब बारिश हो, जब बारिश हो यहाँ पे इस तरह से बारिश हो, तो क्या हो कि पानी नीचे चला जाए, इधर रोड के सरफेस से नीचे चला जाए, रोड पे के सरफेस पे ना रहे। इधर से यहाँ पे ड्रेनेज बना हुआ रहेगा, आगे जाकर ड्रेनेज इस तरह से कुछ बना रहेगा, और यहाँ पे जाकर आगे की ओर बढ़ते चला जाएगा नाली में। तो इसलिए हम लोग क्रॉस स्लोप प्रोवाइड करते हैं, ताकि हम लोग का जो रेन वाटर है रोड सरफेस पे ना रहे। अगर रोड सरफेस पे वाटर रहेगा तो फ्रेंड्स इससे बहुत हम लोग के रोड को खराबी हो सकता है। जैसे क्या होगा कि रोड सरफेस से पे जब पानी रुका रहेगा तो ये पेनिट्रेट कर जाएगा अंदर, और अंदर पेनिट्रेट कर जाएगा तो यहाँ के जो भी जो हम लोग बिटुमिन प्रोवाइड किए हैं वहाँ उसके साथ रिएक्शन कर जाएगा, और रिएक्शन करने के बाद वहाँ का जो, जो भी सरफेस होगा वो ख़राब हो जाएगा। और जब ख़राब हो जाएगा तो फिर जो अब हम लोग रोड पे देखते हैं कि कहीं कहीं उड्ढा गड्ढा रहता है, तो उस वही कारण होता है जहाँ पे अगर camber बढ़िया से प्रोवाइड नहीं किया जाता है, या कभी-कभी ये भी केस हो जाता है कि सॉइल कॉम्पैक्शन नहीं किया जाए। पर अभी हम लोग camber के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसलिए camber की बात करेंगे। अगर camber प्रोवाइड नहीं किया जाता है तो वहाँ पे उड्ढा गड्ढा हो जाता है, बारिश का पानी जम जाता है, तो इस कारण हो जाता है। हम लोग इसलिए camber प्रोवाइड करते हैं। और भी इसका एक कारण है कि जब आप देखिएगा कि बारिश के समय में पानी रोड पे जमा रहता है, तो उस कारण क्या होता है कि गाड़ी का जो we, व्हील है वो स्किड कर जाता है। क्या करता है फ्रेंड? स्किड। कभी कभी रोड पे आप देखेंगे ज़रूर गाड़ी का स्किडिंग किया हुआ रहेगा। तो इसलिए हम लोग camber प्रोवाइड करते हैं कि पानी के वजह से वो स्किड कर जाता है वहाँ पे व्हील, तो एक्सीडेंट का चांस ज़्यादा होता है। अब नेक्स्ट चीज़ ये आता है कि पर्पस ऑफ प्रोवाइडिंग camber क्या है, तो उसको देख लेते हैं। मैं इसको लिख देता हूँ। तो फ्रेंड्स क्या है, to prevent the entry of surface water into the surface, sorry यहाँ पे सबग्रेड हो जाएगा, इनटू द सब grade soil through pavement. वही है फ्रेंड, जब पेवमेंट से जब पानी नीचे की ओर पेनिट्रेट करेगा तो उसको, उससे बचाने के लिए हम हम लोग camber का प्रो, प्रो, को प्रोवाइड करते हैं। अब अगला हम लोग क्या पढ़ते हैं इसमें कि टाइप्स ऑफ, देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, टाइप्स ऑफ camber पढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स टाइप्स ऑफ camber में सबसे पहले हम लोग स्ट्रेट camber के बारे में जानेंगे, स्ट्रेट camber. उसके बाद दूसरा पाराबोलिक वाला। फ्रेंड्स बहुत ही इजी होने वाला है, आप देखते जाइए बस पाराबोलिक camber, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को, और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, पाराबोलिक। और थर्ड है कंपोजिट camber. तो फ्रेंड्स अब इन तीनों के बारे में पूरे डिटेल्स में हम लोग देखेंगे। तो सबसे फर्स्ट क्या है friends, straight camber. Straight camber में क्या होता है, इस तरह से सबसे पहले ग्राउंड लेवल है और यहाँ से कुछ उठा हुआ तो रहता है, वो मैंने फ्रेंड्स बताया ही है। और ये इसमें क्या होता है, बस यहाँ इस तरह से कुछ उठा हुआ रहता है और इधर से उठा रहता है। और वही जब पाराबोलिक की बात करते हैं तो ये तो ग्राउंड हो गया यहाँ पे, और पाराबोलिक में फ्रेंड्स बस पाराबोला टाइप का बन जाएगा। और यहाँ से यहाँ इस पॉइंट को हम लोग कहते हैं क्राउन, और इसके भी जो सबसे टॉप सर मोस्ट होता है उसे कहते हैं क्राउन। तो फ्रेंड्स अब इसमें कुछ कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जानने वाला है। बस ये तो आपने जान गया कि स्ट्रेट camber ये स्ट्रेट है, फर्स्ट वन ये है और पाराबोलिक ये है। कंपोजिट के बारे में लास्ट में जानेंगे। तो फ्रेंड्स अब कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का आ, कितना हाइट होगा। तो उसे निकालने के लिए क्या है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर बता देता हूँ। उसे निकालने के लिए एक फॉर्मूला है W अपॉन टू एन। क्या है friend, W upon two N, वही चीज़ हो जाएगा इसमें भी W अपॉन टू एन। जहाँ W क्या है फ्रेंड्स, विड्थ है। W क्या होता है, विड्थ, रोड का विड्थ जैसे सात मीटर हो सकता है, जो भी रोड का विड्थ दिया हुआ रहेगा क्वेश्चन में अगर पूछता है तो वैसे डब्लू का मतलब विड्थ ही होता है, और एन क्या होता है इसमें, जैसे एन कहने का मतलब क्या है वो मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ। रोड्स का जो फिगर बना हुआ होगा फ्रेंड्स, उसमें ऐसे करके लिखा हुआ रहेगा one in N. One in N का मतलब क्या होता है इसे हम लोग जानते हैं। वन इन एन का मतलब होता है, वन का मतलब है वर्टिकल और एन का मतलब है हॉरिजॉन्टल। मतलब एक वर्टिकल के लिए जब इधर से जैसे यहाँ से बढ़ते हैं, ठीक है, यहाँ से एक वर्टिकल इतना बढ़े तो यहाँ से इतना वर्टिकल बढ़े हैं, एक वर्टिकल बढ़े हैं तो एन कुछ बढ़ा, फिर उसी प्रकार इस तरह से यहाँ तक गया, फिर यहाँ तक, इसी तरह से बढ़ते आता है तो वन इन एन। और ऐसे आप समझ सकते हो वन इन फिफ्टी इस तरह से रहता है, वन इन थर्टी रहता है, तो इस तरह से रहता है। और इसको समझने के लिए एक लास्ट में मैं बताऊंगा कि टाइप्स ऑफ रोड सरफेस के लिए, मतलब किस तरह के रोड सरफेस के लिए कितना camber प्रोवाइड करते हैं। तो उसी में one in fifty, one in thirty, one in forty, one in thirty three, one in twenty five, इस तरह से बहुत सारा चीज़ रहता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा यहाँ पे ये सब क्या है फ्रेंड्स, IRC के द्वारा रिकमेंड किया हुआ है। IRC ने रिकमेंड किया है कि जो क्रॉस स्लोप दिया हुआ कभी भी दिया जाएगा वन इन एन के फॉर्म में दिया रहेगा हमेशा। और कभी-कभी फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या इसको वन इन एन को हम लोग परसेंटेज में भी लिख सकते हैं, परसेंटेज में एक्स परसेंट। जैसे वन इन एन है, उसको वन इन एन है तो एक एग्जांपल देख लेते हैं। वन इन फिफ्टी का हम लोग अगर मान लेते हैं तो वन इन फिफ्टी का मतलब क्या हम लोग समझेंगे, one by fifty, one by fifty, तो इसको वन बाई एन ऐसे लिख दीजिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब परसेंटेज में हम लोग को कन्वर्ट करना होगा तो one in by fifty into hundred करेंगे तो इसका मतलब टू परसेंट हो जाएगा। उसी प्रकार अगर वन बाई ट्वेंटी फाइव है, मतलब one, one in twenty five है तो वन बाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और वन बाई ट्वेंटी फाइव को जब परसेंटेज में कन्वर्ट करना होगा तो इंटू हंड्रेड से करेंगे मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, फोर परसेंट हो जाएगा। तो इसी तरह से हम लोग समझ सकते हैं कि वन इन फिफ्टी का क्या मतलब है। तो वही इस फॉर्मूला में W by two N के फॉर्मूला में W के जगह विड्थ पुट करेंगे और टू एन तो टू तो है ही, और एन के जगह अगर फिफ्टी है तो फिफ्टी पुट करेंगे। इससे हम लोगों को क्या पता चल जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का हाइट पता चल जाएगा, मतलब क्राउन कितना पोजीशन पे है वो पता चल जाएगा।
अब फ्रेंड्स IRC ने ये भी रिकमेंड किया है कि अगर आपको कहीं पे मान लीजिए जो स्ट्रेट के लिए तो ये हो गया, स्ट्रेट का तो वन इन एन होता ही है, और देखिए इसको हम लोग स्ट्रेट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं इस तरह से कुछ, पर हम लोग को इस पॉइंट का, इस पॉइंट का, किसी पॉइंट का भी निकालने का मन हो सकता है, तो उसको निकालने के लिए IRC ने क्या कहा है कि ये यहाँ से y और यहाँ से x, कुछ किसी पॉइंट पे अगर निकालना है तो, तो x तो हो जाएगा हम लोग का जो भी डिस्टेंस दिया रहेगा वो, और y को निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, y is equals to x square by a होता है फ्रेंड्स फॉर्मूला। और इसमें a का, a का वैल्यू क्या होता है, a का वैल्यू होता है एन डब्ल्यू बाई टू, जहाँ पे n वही वन इन फिफ्टी वाला जो है वो है, मतलब जब इधर से ऐसे जाएँगे वो फिफ्टी और w विड्थ और टू, तो इसको जब ये इस फॉर्मूले में पुट करेंगे यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, इसको देखिए x square by N W by two, तो इसी को ऐसे भी तो लिख सकते हैं two x square by N W. So friends इस y के लिए क्या फॉर्मूला फाइनली निकला, two x square by N W. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक क्लियर है। Y का वैल्यू हम लोग को पता चल गया, क्राउन निकालने के लिए पता चल गया। तो friends straight camber, parabolic camber के बारे में मुझे लगता है कि सारा कुछ हम लोग सीख चुके हैं। अब बस कंपोजिट camber के बारे में सीखते हैं क्या होता है। तो देखिए कंपोजिट camber में क्या करना होता है हमें, जैसे ये ग्राउंड लेवल है, ठीक है फ्रेंड, ग्राउंड लेवल है, और इसमें क्या होता है यहाँ से यहाँ, ठीक है, पाराबोलिक मतलब कंपोजिट camber का मतलब कहने का मतलब है कि पाराबोलिक और स्ट्रेट का मिक्सचर, और यहाँ से यहाँ स्ट्रेट और यहाँ से यहाँ स्ट्रेट। तो फ्रेंड्स ये क्या हो गया, ये हो गया पाराबोलिक और ये हो गया अपना स्ट्रेट, और ये भी अपना स्ट्रेट है। ठीक है फ्रेंड, तो बस कंपोजिट camber यही होता है कि it consist of two straight slope from the edges with a parabolic और circular crown in the centre of camber. इसका ये क्राउन हो जाएगा और फ्रेंड्स ये जो कंपोजिट camber होता है this type of camber can be easily constructed and maintained. तो कंपोजिट camber भी हम लोगों ने सीख लिया फ्रेंड्स। ये हो गया अपना third one, composite camber, straight camber और पाराबोलिक camber. पाराबोलिक camber के बारे में मैं एक और बात बताऊंगा। पाराबोलिक camber को बैरल camber भी कहते हैं और स्ट्रेट camber को स्लोप्ड camber भी कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिख देता हूँ, स्ट्रेट को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, स्लोपेड camber भी कहते हैं, और पाराबोलिक को barrel, B A R E double L, barrel camber. कभी कभी ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। तो यहाँ तक तो क्लियर है फ्रेंड्स। अब कुछ IRC के द्वारा कुछ कुछ रिकमेंडेशन है, वो आप देख लीजिए। तो देखिए friends, recommended values of camber for different types of road surface by IRC। तो देखिए यहाँ से क्या है, टाइप्स ऑफ रोड सरफेस यहाँ पे दिया हुआ है, जिसमें सबसे फर्स्ट है cement concrete and bituminous surface. अगर थिक बिटुमिनस है तो, तो उसके लिए IRC ने अगर हेवी रेनफॉल होगा और लो रेनफॉल, तो हेवी रेनफॉल होगा तो उसके लिए वन इन फिफ्टी, और वन इन फिफ्टी के लिए मैंने बताया था one in fifty into hundred करेंगे तो क्या हो जाएगा टू, तो टू परसेंट यही दिया हुआ है यहाँ पे। फिर थीन बिटुमिनस सरफेस, जब सरफेस बिटुमिनस सरफेस जो रोड का होगा वो अगर थीन होगा तो क्या होगा वन इन फोर्टी और टू पॉइंट फोर परसेंट, अगर उसको कैलकुलेट करेंगे तो टू पॉइंट फोर परसेंट। और उसके बाद वाटर बाउंड मैकेडम मतलब डब्ल्यू बी एम और ग्रेवल पेवमेंट के लिए वन इन थर्टी थ्री, इन दोनों के लिए फ्रेंड्स वन इन थर्टी थ्री है और थ्री परसेंट हो जाएगा अगर परसेंटेज में कहेंगे तो। और फिर अर्थ रोड के लिए, अर्थ रोड के लिए क्या हो जाएगा फ्रेंड्स वन इन ट्वेंटी फाइव और फोर परसेंट। अब वही लो रेनफॉल की बात करते हैं, इस केस में वन इन सिक्सटी तो वन पॉइंट सेवन और one in forty thin bituminous surface के लिए वाटर बाउंड मैकेडम डब्ल्यू बी एम और ग्रेवल पेवमेंट के लिए वन इन फोर्टी और अर्थ रोड के लिए वन इन थर्टी थ्री। तो फ्रेंड्स ये सब IRC के द्वारा तो ढेर सारा रिकमेंडेशन दिया हुआ, तो सबको याद करना तो पॉसिबल नहीं है। तो बस इतना हर जो भी टॉपिक मैं बताऊंगा उसमें हल्का हल्का देते जाऊंगा, तो बस उन्हीं सब पॉइंट पॉइंट को याद करते जाइएगा। तो जैसे camber के लिए ये सारा चीज़ इंपॉर्टेंट है, तो इसमें हम लोग आप याद कर लीजिए। इसके लिए एक ट्रिक भी है, देखिए क्या है, यहाँ से देख सकते हैं, जैसे इस तरह से बढ़िए, 1.7 से गया 2%, ठीक है, और 2% सेम चीज़ यहाँ पे आ गया और फिर 2.5% यहाँ पे आ गया। बस ये आ, कोई आ, आपको याद करने के लिए सिर्फ मैं बता रहा हूँ। 2.5 यहाँ परसेंट है तो देखिए 2.5 यहाँ पर आ गया, फिर 3% यहाँ पे है तो यहाँ पे आप देखिएगा 3% आ गया, और फिर यहाँ पे 4%। बस याद करने के लिए कुछ है यहाँ पे, और कोई बात नहीं है यहाँ पे।
तो याद इस तरह से आप कर सकते हो, इजी हो जाएगा याद करने में। Recommended values of camber, camber का जो भी रिकमेंडेड वैल्यूज IRC के द्वारा दिया गया है वो है। अब फ्रेंड लास्ट में एक चीज़ आना होता है शोल्डर के लिए। शोल्डर जो कि जैसे ये रोड है, रोड है फ्रेंड, उसके बाद यहाँ पे हम लोग शोल्डर प्रोवाइड करते हैं ना, उसके बाद ना ड्रेनेज होता है यहाँ पे इस तरह से, और फिर यहाँ पे ड्रेनेज होता है, यहाँ तक शोल्डर रहता है कुछ। तो शोल्डर का जो camber होता है वो 0.5% ज़्यादा स्टीपर होता है, मतलब कि 0.5% ज़्यादा camber प्रोवाइड होता है। तो फ्रेंड्स इसको शोल्डर को ज़्यादा प्रोवाइड करने का पर्पस क्या है, क्योंकि हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स शोल्डर जो होता है हम लोग सॉइल का बनाते हैं, तो सॉइल में अगर कम camber रहेगा, कम ढलान रहेगा, तो कम ढलान रहने की वजह से वहाँ पे मिट्टी जल्दी जल्दी पानी सोख लेगा। इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि उसे और भी कुछ ज़्यादा ही, जैसे नॉर्मल मान लीजिए इस तरह से था, जैसे अगर स्ट्रेट camber के कहते हैं तो स्ट्रेट camber में मान लीजिए इस तरह से camber प्रोवाइड था, तो हम लोग क्या करेंगे थोड़ा इस तरह का कर देंगे, थोड़ा सा और उसको स्टिप कर देंगे, मतलब थोड़ा सा और उसको इंक्लाइन कर देंगे, तो क्या होगा कि पानी यहाँ से तुरंत चला जाएगा। तो इससे क्या होगा कि अंदर पेनिट्रेट नहीं हो पाएगा और शोल्डर ख़राब नहीं हो पाएगा। तो फ्रेंड्स आज हम लोगों ने camber के बारे में पढ़ा, camber किस लिए प्रोवाइड करते हैं ये पढ़ा, और फिर हम लोगों ने टाइप्स ऑफ camber पढ़ा जिसमें स्ट्रेट, पैराबोलिक, कंपोजिट पढ़ा। उसमें हम लोगों ने क्राउन के बारे में जाना, क्राउन कितना हाइट पे होता है उसको निकालने का formula W by two N से किया, डब्लू बाई टू एन, जिसमें डब्लू विड्थ ऑफ रोड और एन जो वन इन फिफ्टी है तो फिफ्टी यहाँ पे पुट करेंगे, वन इन एन वाला जो टर्म है वो एन है यहाँ पे। फिर हम लोग y is equals to ये भी निकाले पैराबोलिक के लिए two x square by N W निकाले। उसके बाद हम लोग पता किए IRC रिकमेंडेशन जो डेटा दिया हुआ है गवर्नमेंट के द्वारा, IRC के द्वारा, वो हम लोग जाने। ये डेटा आप लोग याद कर लीजिए। और बस ये है कि two point sorry zero point five percent shoulder के लिए ज़्यादा camber प्रोवाइड होता है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट बात है, 0.5% ज़्यादा होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, अब अगले लेक्चर में मिलेंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स।